Welcome everyone. तो आज से हम शुरू करने वाले हैं tulip series book class ninth English, ठीक है। class9th की कंप्लीट english हम आपको पढ़ाएंगे और हमारे चैप्टर फर्स्ट का नाम है Packing और इसके राइटर हैं जेरोम के जेरोम। तो जेरोम के जेरोम के बारे में हम बाद में जानेंगे, पहले हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। Okay, have you ever gone to a trip, यानी कि क्या आप किसी ट्रिप पे गए हैं, कहीं घूमने के लिए गए हैं। Have you ever helped anyone in packing, क्या आपने कभी किसी को Packing में हेल्प की है, मदद की है। हैव यू एवर फॉरगेटन, क्या आपको कभी भूल गया था to pack the most important things, सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ों को पैक करना फॉर अ ट्रिप, जब आप ट्रिप पे जा रहे थे, ठीक है। How did it make you feel, तो फिर आपको कैसा महसूस हुआ था जब आप भूल गए थे। Did you burst into laughter, क्या आप ज़ोर ज़ोर से हंसे थे, ठीक है। बर्स्ट इनटू लाफ्टर का मतलब होता है ज़ोर ज़ोर से हंसना। क्या आप ज़ोर ज़ोर से हंसे थे। और become angry with yourself, या फिर आप खुद से ही गुस्सा हुए थे, एंग्री हुए थे, ठीक है। तो चलिए अब चैप्टर शुरू करते हैं, लेकिन हम आपसे बता दें कि इस चैप्टर में जो पहले कैरेक्टर हैं उनके नाम हम जान लेते हैं। तो यहाँ पे एक कैरेक्टर राइटर खुद हैं, यानी कि जेरोम के जेरोम, एक कैरेक्टर वो खुद हैं और इसके अलावा उनके दो दोस्त हैं, एक का नाम है जॉर्ज और दूसरे का नाम है हैरिस, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे एक कुत्ता है। तो यहाँ पे कुल मिला के चार कैरेक्टर्स हैं। ओके, तो राइटर को और इसके दोस्तों को एक ट्रिप पे जाना है। अब ये लोग Packing कर रहे हैं। ओके, तो ये जो चैप्टर है ना, राइटर ने इस चैप्टर को बिल्कुल हिलेरियस वे में, यानी कि मजाहिया तरीके से इसको बयान किया है। जब हम पढ़ेंगे ना तो हमें समझ में आएगा कि राइटर ने बिल्कुल हिलेरियस यानी कि बिल्कुल मजाकिया तरीके से सभी चीज़ों को यहाँ पे बयान किया। ओके, तो चलिए अब चैप्टर शुरू करते हैं। I said I would pack, तो राइटर कहते हैं, जेरोम के जेरोम कहते हैं कि मैंने अपने दोस्तों से कहा कि मैं Packing करूँगा। I rather pride myself on my packing, तो राइटर कहते हैं मुझे अपनी Packing पे फ़ख्र है कि मैं सबसे अच्छी Packing करता हूँ, ठीक है। तो प्राइड से मतलब होता है फ़ख्र करना। Okay, Packing is one of those many things, यानी कि Packing उन चीज़ों में से एक चीज़ है दैट आई फील, जो कि मुझे लगता है I know more about than any other person living, यानी कि मुझे Packing के बारे में सबसे ज़्यादा मालूम है, किसी और रहने वाले शख्स को Packing के बारे में इतना मालूम नहीं है जितना मुझे मालूम है, यानी कि मैं Packing में बेस्ट हूँ, ठीक है। It surprises me myself sometimes, यानी कि कभी-कभी मुझे ख़ुद इस बात से हैरत होती है, मैं ख़ुद हैरान होता हूँ। How many shy things there are, यानी कि कितने ऐसे काम हैं जो मुझे बहुत अच्छी तरह से आते हैं। तो यहाँ पे राइटर अपनी तारीफ़ कर रहे हैं और कहते हैं कि मैं सब काम अच्छी तरह से कर लेता हूँ, ठीक है।
I impressed the fact upon George and Harris, यानी कि राइटर कहता है मैं यही बात कह रहा था जॉर्ज से और हैरिस से कि मैं Packing बहुत अच्छी करता हूँ, मैं बहुत अच्छी Packing जानता हूँ। एंड टोल्ड देम, तो मैंने जॉर्ज और हैरिस से कहा that they had better leave the whole matter entirely to me, यानी कि राइटर ने उनसे कहा कि अच्छा होगा कि तुम लोग Packing का सारा मामला मुझ पे ही छोड़ दो, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैटर है ना, यहाँ पे मैटर से मतलब Packing, whole Packing entirely on me, यानी कि सारी की सारी Packing तुम मुझ पे छोड़ दो, ठीक है। They fell into the suggestion with a readiness, तो राइटर कहता है उन्होंने मेरी बात को जल्द ही मान लिया, ठीक है। फेल इनटू का यहाँ पे मतलब है एक्सेप्ट कर लिया, मान लिया। उन्होंने मेरी सजेशन को, मेरी बात को जल्द ही मान लिया विद रेडीनेस। देखिए रेडीनेस का मतलब होता है तैयारी के साथ, यानी कि जैसे वो तैयार बैठे थे मानने के लिए, तो उन्होंने बहुत ही जल्दी मेरी बात को मान लिया। That had something uncanny about it, लेकिन इस बात से मुझे कुछ अजीब ही महसूस हुआ, यानी कि मुझे बहुत बुरा लगा। अनकैनी यानी कि स्ट्रेंज, बुरा लगा, ठीक है, क्योंकि उन्होंने बहुत ही बुरी तरह से कह दिया हाँ हाँ ठीक है तुम करो, हम बैठने वाले हैं, तो राइटर को ये चीज़ बुरी लगी, ठीक है। George put on a pipe, यानी कि जॉर्ज ने एक पाइप ले ली। यहाँ पे पाइप से मतलब हो सकता है स्मोकिंग की पाइप, ठीक है। जॉर्ज ने एक स्मोकिंग की पाइप ले ली and separate himself over the easy chair, और वो जाके एक इजी चेयर पर बैठ गया, ठीक है। Harris cocked his legs, Harris ने अपनी लेग्स को बेंड किया, कॉक्ड से मतलब बेंड किया, अपनी लेग्स को, अपनी टांगों को बेंड किया। ऑन द टेबल, एक टेबल पर, एंड लिट ए सिगार, और एक सिगार जला लिया, ठीक है। This was hardly what I intended, तो राइटर कहता है मेरे कहने का बिल्कुल भी ये मतलब नहीं था, ठीक है। इंटेंडेड यानी कि मींट, मेरे कहने का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं था। What I had meant of course was that I should boss the job, तो राइटर कहता है मेरे कहने का मतलब ये था कि मैं जॉब को बॉस करूं, यानी कि मैं ही सब कुछ बोलूं और मैं इन लोगों से काम कराऊंगा, मैं इससे करूंगा, तुम ये करो, तुम ये करो, तो मैं बॉस बन जाऊं और मैं इनसे काम कराऊं, मेरे कहने का यही मतलब था, ठीक है। And that Harris and George should potter about under my directions, और हैरिस और जॉर्ज को मेरी बातें माननी पड़ेंगी, मैं उनसे जो कहूँगा वो उनको करना पड़ेगा, मेरे कहने का यही मतलब था, ठीक है। तो देखिए पॉटर अबाउट, पॉटर अबाउट का मतलब होता है छोटे-छोटे काम करना, यानी कि हैरिस और जॉर्ज को मेरी डायरेक्शन के मुताबिक, मेरे कहने के मुताबिक छोटे-मोटे काम करने थे।
I pushing them aside every now and then तो राइटर कहता है, मैं उनको कभी कभी उनके काम से हटाता। आई पुशिंग देम असाइड मैं उनको कभी कभी उनके काम से हटाता। देखिए एवरी now and then से मतलब होता है कभी कभी ठीक है? कभी कभी मैं उनको काम से हटाता। With oh you here let me do it तो मैं उनसे कहता, अरे यार देखो, चलो मैं करता हूँ, तुम्हें नहीं आता है ना? कभी क्या आता है ना बॉस खुद काम करने के लिए तो क्या कहता है, अरे तुम्हें नहीं आता है, मैं खुद करता हूँ। तो राइटर भी यही कह रहा है कि मैं ये सोच रहा था, मैं खुद इनसे कहूँगा तो कि तुम काम करो और जहाँ से इनको नहीं आएगा तो वहाँ से मैं इनको सिखाऊंगा। अरे हटो, तुम्हें नहीं आता, there are you simple and ये काम तो काफ़ी आसान है, तुम्हें ये भी नहीं आता, ठीक है। Really teaching them as you might say, यानी कि मैं उन्हें सिखाता, ठीक है। Their talking it in the way they did irritated me. तो राइटर कहता है जिस तरीके से वो लोग अभी बातें कर रहे थे ना, मुझे इस चीज़ से काफ़ी इरिटेट में हो रहा था, यानी कि मैं काफ़ी तंग हो रहा था कि वो लोग बैठ के बातें कर रहे हैं और मैं काम कर रहा हूँ, तो मैं इरिटेट हो रहा था, ठीक है। There is nothing that irritates me more than seeing other people sitting about doing nothing when I am working. तो राइटर कहता है इस चीज़ से ज़्यादा, there is nothing that irritates me more, यानी कि इस चीज़ से ज़्यादा मुझे कोई भी चीज़ इरिटेट नहीं करती कि जब मैं काम कर रहा होता हूँ तो दूसरे लोग बैठे होते हैं, इस चीज़ से मैं इरिटेट होता हूँ, ठीक है, यानी कि तंग होता हूँ, मुझे बुरा लगता है जब मैं काम कर रहा हूँ और दूसरे लोग सिटिंग यानी कि बैठ रहे हैं, ठीक है। I lived with a man once. तो राइटर को अब एक बात याद आती है, ठीक है, अब तक ये अपने दोस्तों में बैठा हुआ था, अब उसे एक बात याद आती है तो कहता है मैं एक दफ़ा एक आदमी के साथ रहता था, who used to make me mad that way, वो भी मुझे इनकी तरह पागल करता था, जॉर्ज और हैरिस की तरह वो भी मुझे पागल किया करता था। He would loll on the sofa, यानी कि वो सोफे पे टेक लगा के बैठ जाता था। लॉल ऑन द सोफ़ा से मतलब है टेक लगा के सोफे पे बैठ जाता था। And watch me doing things by the hour together, यानी कि वो मुझे घंटों घंटों काम करते देखता था, लेकिन वो खुद कुछ भी नहीं करता था, ठीक है, बस मुझे वॉच यानी कि देखता रहता था। He said it did him real good, वो कहता था कि उसे ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है, to look on at me, कि वो मुझे देख रहा है, मैसिंग अबाउट, कि मैं छोटे छोटे काम कर रहा हूँ, वो मुझे देखता है तो उसे अच्छा लगता है, लेकिन खुद वो बैठा हुआ है, ठीक है। तो देखिए मैसिंग अबाउट का मतलब होता है छोटे छोटे कामों में आ, कामों में टाइम वेस्ट करना, यानी कि वो जब मुझे देखता था काम कर रहा हूँ ना, उसे अच्छा लगता था कि मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है और वो मुझे देख रहा है, ठीक है। Now I am not like that, writer कहता है मैं उसकी तरह नहीं हूँ। आई कैन नॉट सिट स्टिल, मैं एक जगह पे नहीं बैठ सकता। सिट स्टिल यानी कि एक जगह पे बैठ जाना, मैं एक जगह पे नहीं बैठ सकता। And see another man slaving and working, और मैं किसी दूसरे आदमी को देखूं कि वो काम कर रहा है, वो बेचारा ग़ुलामी कर रहा है और मैं बैठ जाऊं, मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता, राइटर कहते हैं, ठीक है।
I want to get up and superintend यानी कि राइटर कहता है, मैं चाहता हूँ कि मैं खड़ा हो जाऊँ और मैं काम को सुपरवाइज़ करूँ, यानी कि मैं देख, देखभाल करूँ, मैं इनको निगरानी करूँ, ठीक है, सुपरवाइज़ करूँ। सुपरइंटेंड का मतलब होता है यानी कि किसी काम की निगरानी करना। तो मैं उठूँ और मैं काम की निगरानी करूँ and walk round with my hands in my pockets और मैं इधर उधर घूमूँ, काम को देखूँ और मेरे हाथ मेरी जेब में हो, यानी कि मैं बॉस की तरह जाऊँ, हाथ जेब में डालूँ और काम को देखता जाऊँ कहाँ से ठीक है कहाँ से गलत है, ठीक है। And tell him what to do और लोगों से कहूँ, दूसरों से कहूँ कि तुम्हें क्या करना है। It is my energy energetic nature I can not help it तो राइटर कहता है ये मेरा नेचर है, ये मेरा मिजाज ऐसा ही है, मैं इसे कुछ नहीं कर सकता, यानी कि मेरा दिल करता है कि मैं बॉस की तरह काम करूँ, ये मेरा नेचर है, ये मेरा मिजाज है, तो आई कांट हेल्प इट मैं इसमें कुछ भी नहीं कर सकता, ठीक है। However I did not say anything तो राइटर कहता है मैंने कुछ भी नहीं कहा, यानी कि जॉर्ज और हैरिस को मैंने कुछ भी नहीं कहा, मैं काम करने लगा। बट स्टार्टेड द Packing तो मैंने Packing शुरू कर दी। It seemed a longer job than I had thought यानी कि राइटर कहता है ये तो बहुत ही बड़ा काम हो गया, मैंने जितना सोचा था उससे भी ज़्यादा ये काम है, ये मुश्किल है, ठीक है। Okay it was going to be यानी कि जितना मैंने सोचा था उससे ज़्यादा मुश्किल है। But I got the bag finished at last तो आखिर पे मैंने बैग जो है पैक करके ख़त्म कर दिया, okay. And I sat on it and strapped it तो फिर मैं बैग के ऊपर बैठ गया और बैग को स्ट्रैप यानी कि बंद कर दिया, ठीक है। तो स्ट्रैप का मतलब होता है बंद कर देना, okay. Aren't you going to put the boots in said Harris तो जैसे ही मैंने बैग बंद किया इतने में हैरिस ने कहा क्या तुम बूट्स को पैक नहीं करोगे, ठीक है, जूतों को पैक नहीं करोगे। एंड I looked round और मैंने आसपास देखा। I found I had forgotten them तो मैंने देखा कि मैं जूते पैक करना भूल गया हूँ, ठीक है। That is just like Harris यानी कि हैरिस तो ऐसा ही है, राइटर कहता है हैरिस ऐसा ही है। He couldn't have said a word until I would got the bag shut and strapped यानी कि इसने तब तक कुछ भी नहीं बोला जब तक मैंने बैग बंद कर दिया, हालांकि उसे पता था, राइटर कहता है कि उसे पता था कि जूते पैक नहीं हुए हैं, लेकिन उसने अब तक नहीं बोला। जब मैंने बैग बंद किया उसने मुझे तब बोला, तो ये मुझे इरिटेट करने की कोशिश कर रहा है, ये मुझे तंग करने की कोशिश करता है, इसीलिए उसने मुझे लास्ट पे बोला, ठीक है। सो एंड जॉर्ज लॉफ्ड और जॉर्ज हंसने लगा, one of those irritating senseless laughs of his यानी कि राइटर कहता है ये जॉर्ज हंसने लगा तो ये बहुत बुरी तरह से हंसता है, one of the irritating and senseless यानी कि बहुत ही बुरी तरह से, बहुत ही बेहुदा तरीके से वो हंसता है, ठीक है। They do make me so wild तो इन लोगों ने मुझे बहुत गुस्सा दिलाया। वाइल्ड यानी कि वाइल्ड का मतलब होता है बहुत ज़्यादा गुस्सा आना, ठीक है। यहाँ पे तो राइटर कहता है मैं बहुत वाइल्ड हो गया, यानी कि मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया, ठीक है।
I open the bag मैंने बैग खोला and pack the boots in और बूट्स को पैक किया, जूतों को पैक किया, ठीक है? And then just as and then just as I was going to close it और जैसे ही मैं बैग को बंद करने वाला था a horrible idea occurred to me तो मुझे एक आइडिया आ गया, मुझे एक सोच आ गई जो कि बहुत हॉरिबल थी, बहुत ही अजीब, यानी कि बहुत ही बुरा ख्याल मुझे आ गया। Had I packed my toothbrush क्या मैंने अपना टूथब्रश पैक किया है? मुझे ये ख्याल आ गया, ठीक है? I don't know how is I don't know how it is यानी कि मुझे नहीं पता ऐसा क्यों होता है। But I never do know whether I have packed my toothbrush यानी कि मुझे हमेशा यही हो जाता है, मुझे याद नहीं रहता है क्या मैंने अपना टूथब्रश पैक किया या नहीं किया। I never do know यानी कि मुझे कभी याद नहीं रहता टूथब्रश को पैक करना, ठीक है? My toothbrush is a thing that haunts me यानी कि मेरा टूथब्रश वो चीज़ है जो मुझे बार बार डराता है। हॉन्ट्स मी हॉन्ट्स मी से मतलब मुझे बार बार डराता है। When I am travelling जब भी मुझे कहीं पे सफ़र के लिए ट्रिप के लिए जाना होता है। And makes my life a misery और मेरी लाइफ को बहुत ज़्यादा सख्ती में लाइफ मतलब मेरी लाइफ को बहुत मुश्किल में डाल देता है, ठीक है? तो मिजरी से मतलब होता है मुश्किल, परेशानी। तो मुझे बहुत परेशानी में डाल देता है टूथब्रश, ठीक है? I dream that I have not packed it यानी कि मुझे उस रात को ख्वाब आते हैं कि मैंने शायद टूथब्रश को पैक नहीं किया। एंड वेक अप और मैं जाग जाता हूँ इन ए कोल्ड प्रिस्पिरेशन यानी कि मुझे बहुत पसीना आ जाता है। कोल्ड प्रिस्पिरेशन से मतलब है पसीने का आ जाना, ठीक है? मुझे बहुत पसीना आ जाता है जब मैं ये सोचता हूँ कि मैंने शायद टूथब्रश को पैक नहीं किया है, फिर मैं जाग जाता हूँ, फिर मुझे कोल्ड प्रिस्पिरेशन हो जाती है, मुझे पसीना आता है। And get out of bed और मैं बिस्तर से उठ के निकलता हूँ and and hunt for it और ब्रश को ढूंढता हूँ। तो यहाँ पे हंट से मतलब है ढूंढना, ठीक है? और अपने टूथब्रश को ढूंढता हूँ। एंड इन द मॉर्निंग और जब सुबह होती है I packed it before I have used it यानी कि इससे पहले मैंने उसे पैक किया था जब मैंने उसे यूज़ किया है ना? मतलब सुबह जब यूज़ करना है तो उससे पहले रात को पैक किया था ना? And I have to unpack again तो फिर मुझे सुबह सवेरे इसको अनपैक करना पड़ता है, यानी कि सुबह सवेरे निकालना पड़ता है टू गेट इट इसे क्या करने के लिए ब्रश करने के लिए। And it always the last thing I turn out of the bag और यही वो आखिरी चीज़ होती है जो मुझे लास्ट पर बैग से निकालनी पड़ती है। एंड then I repack तो फिर मैं इसे दोबारा से पैक करता हूँ एंड फॉरगेट इट और भूल जाता हूँ क्या मैंने पैक किया था या नहीं किया था, ठीक है? And have to rush upstairs for it और फिर मुझे दौड़ कर ऊपर जाना पड़ता है, ठीक है? रश से मतलब होता है दौड़ के जाना, तेज़ी से जाना, ओके? मुझे तेज़ी से ऊपर जाना पड़ता है एट द लास्ट मोमेंट आखिरी लम्हे में and carry it to the railway station Wrapped up in my pocket handkerchief तो फिर मुझे उसे अपने जो हाथों का रुमाल होता है, उसमें लपेट कर रेलवे स्टेशन पर लेके जाना पड़ता है, ठीक है? तो वैप का मतलब होता है लपेटना, ठीक है? हैंकरचीफ यानी कि जो हाथों का रुमाल होता है ना हाथों में, उसको बोलते हैं हैंकरचीफ, ठीक है? तो राइटर कहता है, मुझे दौड़ के ऊपर जाना पड़ता है आखिरी लम्हे में, यानी कि जब मुझे ट्रिप के लिए निकलना पड़ता है, उस वक्त मैं जाता हूँ और मैं उसको अपने रुमाल में लपेटता हूँ और फिर रेलवे स्टेशन जाता हूँ, ठीक है? Of course I had to turn every mortal thing out now. तो राइटर कहता है अब मुझे, अब ये राइटर अपने फिर से अपने दोस्तों के पास आ गया, ठीक है? तो ये क्या कहता है, of course I had to turn every mortal thing out now. अब मुझे क्या करना पड़ेगा, अब मुझे हर छोटी मोटी चीज़ को बाहर निकाल के फेंकना पड़ेगा, क्योंकि मुझे ये भूल गया है क्या मैंने ब्रश को पैक किया या नहीं किया। Okay, of course I could not find it, लेकिन मुझे वो नहीं मिल रहा था। I rummaged the things up into much the same state that they must have been before the world was created. तो यहाँ पे राइटर कहता है कि मैंने सब चीज़ों को निकाल के ऐसे फेंका, ठीक है। रमज, रमज का मतलब होता है मतलब बुरी तरह से ढूंढना, ठीक है। तो मैंने चीज़ों में से अपने ब्रश को इतनी बुरी तरह से ढूंढा जैसे कि जब दुनिया नहीं बनी होगी तो दुनिया मतलब जब नहीं बनी होगी तो वो कैसी होगी, बिल्कुल बिखरी हुई। तो इस तरह से मैंने सभी चीज़ों को बिखार के रख दिया क्योंकि मुझे अपना ब्रश नहीं मिल रहा था, ठीक है। एंड when chaos reigned, और क्या कहता है जब दुनिया नहीं बनी थी तो कितना कैहोस होगा, है ना। कैहोस से मतलब कितनी मतलब तबाही होगी, कितनी बुरी बुरी चीज़ें होंगी जब यहाँ पे दुनिया नहीं बनी होगी। Okay, of course I found George and Harris eighteen times over, यानी कि राइटर कहता है जॉर्ज का और हैरिस का जो ब्रश था वो मुझे अठारह बार दिख गया, but I could not find my own, लेकिन मुझे अपना ब्रश नहीं मिल रहा था, ठीक है। I put the things back one by one, तो फिर मैंने चीज़ों को वन बाय वन करके रखा, and helped everything up and shook it, और हर एक चीज़ को ऊपर किया यानी कि लटकाया और फिर शूक किया। शूक से मतलब शेक करना, हिलाना। मैंने हर एक चीज़ को हिलाया, कहीं इसमें ब्रश ना फंस गया हो, किसी कपड़े में, किसी जूते में ब्रश ना फंस गया हो, ठीक है। Then I found it inside a boot, तो फिर मैंने देखा कि मेरा ब्रश जो था वो एक जूते में चला गया था। आई रीपैक्ड वंस मोर, तो फिर मैंने दोबारा से सभी चीज़ों को पैक किया, ठीक है। When I had finished, यानी कि जब मैंने Packing फिनिश कर दी, ख़त्म कर दी, George asked if the soap was in, तो जॉर्ज ने कहा क्या आपने साबुन पैक किया है। I said I didn't care a hang whether the soap was in or whether it was not, तो मैंने जॉर्ज से कहा मुझे थोड़ी भी परवाह नहीं है कि साबुन मैंने पैक किया है या नहीं किया है, ठीक है। And I slammed the bag shut and strapped it, तो फिर मैंने बैग को ज़ोर से पटका। स्लैम्ड, स्लैम्ड मतलब होता है किसी चीज़ को ज़ोर से पटकना, ठीक है। मैंने बैग को ज़ोर से पटका, नीचे मारा और फिर मैंने इसे स्ट्रैप कर दिया, यानी कि बंद कर दिया। And found that I had packed my tobacco pouch in it, और मैंने देखा कि जो मेरी टबैको की ठेली है वो भी मैंने इसमें पैक कर दिया है ना। कभी कभी जल्दी में हो जाता है कि कभी कभी मोबाइल फ़ोन भी पैक हो जाता है, तो जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं वो भी पैक हो जाती हैं जल्दी में, ठीक है। तो राइटर कहता है जल्दी में मेरा जो टबैको पोच था, जो टबैको की ठेली थी, वो भी पैक हो गई। And had to reopen it, तो फिर मुझे दोबारा से बैग को खोलना पड़ा और टबैको की ठेली को निकालना पड़ा, ठीक है। I got shut up finally at ten five P M, तो फिर मैंने इस काम को, Packing के काम को ख़त्म किया रात के दस बज के पाँच मिनट पर, ठीक है। And then there remained the hampers to do, अब जो है ना वो कुछ टोकरियाँ वोकरियाँ रह गई थी पैक करने के लिए, ठीक है। हैम्पर से मतलब होता है वो टोकरियाँ होती है ना जो हमें सामान उठाने के लिए काम आती है, उनको बोलते हैं हैम्पर, ठीक है। अब कुछ टोकरियाँ रह गई थी पैक करने, करने के लिए, okay. Harris said that we should be wanting to start in less than twelve hours time. तो हैरिस ने कहा अभी जो जाने में बारह घंटे बचे हैं तो अब हम Packing शुरू करते हैं, यानी कि अब हम Packing करेंगे। हैरिस और जॉर्ज अब Packing करेंगे, ठीक है। And thought that he and George had better to do the rest, यानी कि अब तक हम रेस्ट कर रहे थे तो अब हम Packing करेंगे। And I agreed and sat down, तो राइटर कहता है मैंने उनकी बात को मान लिया, I agreed मैंने मान लिया और मैं बैठ गया, ठीक है। And they had a go, और फिर वो शुरू हो गए, ठीक है। They began in a light hearted spirit, यानी कि उन्होंने काम को शुरू किया काफ़ी हंसी खुशी के साथ, ओके। लाइट हार्टेड से मतलब होता है मतलब काफ़ी हंसते हंसते खुशी के साथ, ठीक है। तो उन्होंने काम को शुरू किया काफ़ी खुशी के साथ। Evidently intending to show me how to do it, यानी कि जाहिर सी बात है, एविडेंटली से यहाँ मतलब है जैसे हम कहते हैं ना जाहिर सी बात है, इस तरह से जाहिर सी बात है वो लोग मुझे दिखाने की कोशिश कर रहे थे। राइटर कहता है कि वो मुझे सिखाने की कोशिश कर रहे थे कि Packing कैसे करनी है, ओके। इंटेंडिंग, इंटेंडिंग का मतलब होता है दिखाने की कोशिश करना, जाहिर करना, ठीक है। वो लोग मुझ पर यह जाहिर करना चाहते थे कि Packing कैसे करनी है। I made no comment, writer कहता है मैंने कुछ भी नहीं कहा। I only waited, मैंने बस इंतज़ार किया, ठीक है। With the exception of George, यानी कि जॉर्ज को छोड़कर, एक्सेप्शन का मतलब होता है यानी कि छोड़कर, ठीक है, जॉर्ज को छोड़कर, with the exception of George, George को छोड़कर। Harris is the worst packer in this world, यानी कि हैरिस दुनिया का सबसे बुरा पैकर है। वर्स्ट, वर्स्ट का मतलब सबसे बुरा, सबसे बुरा पैकर है हैरिस, ठीक है।
And I looked at the piles of plates, cups, kettles, bottles and jars, pies, stoves and cakes and tomatoes etcetera. तो राइटर कहता है मैं देख रहा था सभी चीज़ों पर जो पाइल्स थे, जो प्लेट्स की जो पाइल्स थी, कप्स, केटल्स, बोतल, जार, है ना, जो भी पाइल्स खाने वाने की चीज़ें, जो स्टोव्स थे और जो केक्स थे और टमाटो, जो टमाटर वमाटर सब थे, मैं इनकी ओर देख रहा था। And felt that the thing would soon become exciting, और मुझे लग रहा था कि जल्द ही कुछ अच्छा होने वाला है, एक्साइटिंग होने वाला है, यानी कि कुछ आ, अच्छी सी अच्छी सी चीज़ अभी होने वाली है, ठीक है। I it did they started with breaking a cup, यानी कि ऐसा ही हुआ तो उन्होंने काम को शुरू किया एक कप के तोड़ने के साथ, यानी कि उन्होंने पहले ही एक कप तोड़ा, ठीक है। That was the first thing they did, यानी कि यही पहला काम था जो उन्होंने किया, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर हिलेरियस एक तरीके में कह रहे हैं, मज़ाहिया तरीके में कह रहे हैं, और ये पूरा चैप्टर ही एक हिलेरियस है, क्योंकि राइटर यहाँ पे ना एक मज़ाहिया तरीके में बात कर रहे हैं, ठीक है। They did just to show you what they could do, तो राइटर कहता है उन्होंने ये काम इसलिए किया क्योंकि वो दिखाना चाह रहे थे कि वो क्या कह रहे हैं, ठीक है, यानी कि वो क्या कर सकते हैं वो ये दिखाना चाह रहे थे। And to get you interested, और तुम्हारी दिलचस्पी बढ़ाना चाहते थे कि देखो हम काम कैसे करते हैं, ओके। तो इससे आगे जो है उसे हम पार्ट सेकंड में डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं पार्ट सेकंड में, तब तक के लिए अपना रखिए ढेर सारा ख्याल एंड स्टे कनेक्टेड।